हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, वेलकम टू द चैनल. ये व्लॉग है मंडे का, तो यहाँ पे मेरी पूजा अर्चना हो चुकी है। मैंने शिव अभिषेक किया था क्योंकि उस दिन था सावन का पहला सोमवार। तो हैप्पी सावन आप सभी मेरे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स को। ये वीडियो थोड़ी सी लेट है पर मुझे थोड़ा टाइम नहीं मिलता है, तो आज मैंने सोचा ये वीडियो जो है अपलोड कर लेती हूँ मैं। तो मैंने बहुत ही मतलब अच्छे से पूजा वगैरह कर ली, उसके बाद आपको दर्शन करा दिए हैं। पूजा करते समय मैं वीडियो नहीं बनाना पसंद करती हूँ। और जब मैं पूजा करी थी मैंने माशू को भी सुला दिया था, क्योंकि थोड़ा जब इस तरह की जब पूजा होती है ना तो थोड़ा टाइम लगता है, और माशू जो है ना वो बीच बीच में कुछ ना कुछ डिस्टर्ब करती है, तो मैंने सोचा था मैं उसको सुला देती हूँ। और जैसे ही मेरी पूजा ख़त्म हुई थी माशू जो है उठ गई थी। शाम को हम गए थे मंदिर, और मंदिर देखिए कितना सुंदर है ये। आ, मतलब वैसे तो ये मंदिर हर शाम को मतलब इस तरह से पूरे दियों से सजा रहता है। यहाँ पे कुछ भजन संगीत भी हो रहा था। और केरल के मंदिर में जो है ना ये जेंट्स जो अगर मंदिर के अंदर है ना तो उनको जो है शर्ट पहनना, टी शर्ट पहनना ऐसे अलाउड नहीं है, इसलिए आपने कुछ इस तरह का व्यू देखा। मंदिर के बाहर आप पहन सकते हैं। और ये शिव मंदिर ही था और उसके सामने ये हनुमान मंदिर भी था। तो यहाँ के हमने सारे दर्शन किए और मुझे बहुत ज़्यादा सुकून मिला। मुझे पर्सनली मंदिर आना बहुत पसंद है, लेकिन घर के पास कोई है नहीं तो मुझे वेट करना पड़ता है। जब मेरे हस्बैंड शाम को आते हैं तो मैं उनको बोलती हूँ कि शाम को ही सही पर मंदिर ज़रूर चलिए। और आज था मेरा फास्ट, मंडे फास्ट में जितने भी मंडे आएंगे सावन के सोमवार वो मैं सारे फास्ट करूँगी। तो इस बार शायद पाँच सोमवार है और पाँचों के पाँचों जो है मेरे फास्टिंग रहेंगे। यहाँ पे मैं बना रही हूँ डिनर, सीधा मैं जो है आपको डिनर का ही दिखा रही हूँ वीडियो। दिन भर मैंने कुछ शूट नहीं किया, ऐसा कुछ कंटेंट था भी नहीं। मैं जो है फास्टिंग करती हूँ ना वो फ्रूट्स पे करती हूँ। तो सुबह ब्रेकफास्ट तो मैंने प्रॉपर बनाया था, फिर लंच में मेरे हस्बैंड आते नहीं है तो मैंने बच्चों के लिए जो है सब कुछ मिक्स करके खिचड़ी बना दी थी। अभी जो है मैं डिनर बना रही हूँ, तो यहाँ पे मैंने आटा लगा दिया है सबसे पहले, और अब मैं सब्जी कटिंग करूँगी। तो वो मैं आलू और शिमला मिर्च बनाऊँगी, सूखी सब्जी। तो मेरा डिनर नहीं है, तो मेरे हस्बैंड और बच्चे हैं तो उनके लिए मैं डिनर बना दे रही हूँ। वैसे मेरे हस्बैंड जो है ना अगर मैं फास्टिंग कर लूँ तो वो मुझे ऐसे मना करते हैं कि मत बनाओ, ऐसे कुछ हल्का ही बना दो, पर फिर लगता है ना वो दिन भर नहीं रहते हैं तो खाना तो प्रॉपर चाहिए, और बच्चे जो हैं उनको भी खाना प्रॉपर चाहिए। तो फास्टिंग करने से कोई मतलब इतना प्रॉब्लम नहीं होता है। मैंने ये थोड़े से यहाँ पे मखाने और पीनट रोस्ट किए थे घी में, और अब मैं सब्ज़ी बनाऊंगी। तो बस मैंने उसमें आलू जो है वही डाला है, उसमें नमक वगैरह नहीं डाला है। मैं ना अगर भोग बनाती हूँ ना भगवान को अर्पण करने के लिए तो मेरे पास बर्तन अलग है, मुझे खुद खाना था तो इसलिए मैंने उसी कढ़ाई में जो है इसको पहले थोड़ा सा भून के अपने लिए निकाल लिया। उसके बाद में जो है मैंने उसमें सब्ज़ी डाला है अभी।
और यहाँ पे माशू ने ना ये आटा खा लिया, वो आटे से बहुत खेलते रहती है, इसलिए मुझे आटा जो है थोड़ा बचा बचा के रखना पड़ता है। सूखा आटा भी वो खेल लेती है और मैंने आटा गूँथ के रख दिया तो वो भी खा लेती है। और यहाँ पे ये सब्ज़ी बनाई मैंने मिक्स करके, बहुत ही मतलब अच्छी बनती है ये सब्ज़ी। सारे मसाले वगैरह मैंने यहीं पे डाल दिए और बस ऐसे ही धीमी आंच पे ये भूनते भूनते बन जाती है बिना पानी के और अच्छी लगती है ये सूखी सब्ज़ी। इसके साथ मैं बना दे रही हूँ चपाती और मैंने जो है मिल्क ले लिया था, थोड़े से रोस्टेड पीनट और मखाने खाए थे मैंने। दिन में तो मैंने फ्रूट्स खा लिए थे और अभी जो है फिर मैंने मिल्क ले लिया था। फास्टिंग है तो फास्टिंग जैसा लगना भी चाहिए। सेंधा नमक वगैरह मैं नहीं खाती हूँ, मैं शुरू से ही इसी तरह से फास्टिंग करती हूँ। मेरे घर में सभी ऐसे ही फास्टिंग करते हैं। सेंधा नमक से आ, मतलब कुछ खा लिया फास्टिंग का तो उस तरह का हमारे घर में ऐसा नहीं होता है। दूसरे दिन ही आप खाना खा सकते हैं, मतलब अनाज, तो ऐसा ही करना पड़ता है। यहाँ पे मैंने बना दिया फटाफट से सभी के लिए डिनर। और मैंने कुछ यहाँ पे रिकॉर्ड नहीं किया, मैं आपको अब सीधा नेक्स्ट डे मिल रही हूँ। तो नेक्स्ट मॉर्निंग में भी रिकॉर्ड नहीं किया, मॉर्निंग में काफ़ी हरी रहता है सब कुछ, तो बस सारे काम वगैरह हो गए। माशू को मैंने सुला दिया है और अपनी जो मतलब सारे काम करके नहा धो के पूजा पाठ करके मैं आ गई हूँ किचन में। सुबह मैंने ब्रेकफास्ट में बनाई थी पूड़ी और छोले। मैंने छोले बस बनाए थे तो नित्या ने उसके साथ पूड़ी डिमांड कर दी थी, क्योंकि वो छोले जो है वो नहीं, चपाती वगैरह के साथ नहीं खाती है। मैंने सब सुबह ही बनाया, तो मैंने सबको तो मैंने सर्व कर दिया था गरम गरम। आज मैंने सोचा मैं भी रख लेती हूँ अपने लिए। आटा इसी तरह से मैं इसे रख के ही चली गई थी यहाँ पे ढक करके। फिर जब मैं काम करके आई तो अब मैं अपने लिए जो है यहाँ पे पूड़ी फ्राई कर ले रही हूँ। वैसे मैं ना मतलब सुबह ही अपने लिए भी बना के रख लेती हूँ, सोचती हूँ क्या ही दोबारा बनाना, फिर से काम बढ़ता है। लेकिन आज मैंने अपने लिए भी जो है गर्मा गर्म पूड़ी यहाँ पे फ्राई की है और बढ़िया सा जो है ये ब्रेकफास्ट अपने लिए रखा है। और छोले भी बहुत अच्छे बने थे मेरे से, सुबह सुबह जल्दी में भी पर बहुत टेस्टी छोले बना दिए थे मैंने। और यहाँ पे मैंने माशू को जानबूझ के सुलाया है, क्योंकि वो ना ब्रेकफास्ट करने ही नहीं देती आराम से। उसको मैंने अच्छे से खिला पिला दिया, पर जब मैं खाने बैठती हूँ ना तो वो मेरी गोदी में ही बैठ जाती है। तो मतलब मुझे ना एक होता है ना खाने को भी थोड़ा इन्जॉय करना है, वो मैं कर ही नहीं पाती हूँ। तो फिर मैंने उसको सुला दिया, फिर मैंने सोचा आराम से खाऊंगी मैं, क्योंकि थोड़ा बनाना भी था तो फिर वो बनाने भी नहीं देती, आटे में ही लग जाती। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले ड्राई फ्रूट्स खाए हैं। ड्राई फ्रूट्स मैं नहाने से पहले खा लेती हूँ, लेकिन आज मैंने नहीं खाया क्योंकि पिछले दिन फास्ट था ना, तो दूसरे दिन अगर पूजा करूँगी मैं तभी जो है कंप्लीट होगा मेरा। मैं कुछ इस तरह से थोड़ा करती हूँ, तो फिर इसलिए अभी मैंने नहाने के बाद में पहले ड्राई फ्रूट्स खाए, फिर अभी जो है मैं अपना ब्रेकफास्ट कर रही हूँ। थोड़ा आज आराम से टाइम लेकर के।
ये क्लिप काफ़ी छोटी सी मैंने बनाई ये वीडियो। तो मैं बस आपके साथ में मतलब शेयर कर रही थी मेरा जो फास्टिंग रूटीन होता है ना, वो कैसा होता है। खैर, वो भी मैंने पूरे डिटेल में तो आपको दिखाया नहीं, मैं नेक्स्ट मंडे को ट्राई करूँगी वो डिटेल में दिखाने की। पर जो भी मुझसे पॉसिबल हुआ मैंने यहाँ पर रिकॉर्ड किया है। आपको वीडियो कैसी लगी है ज़रूर कमेंट करना। और मैं ना पता है बहुत कुछ सोचती हूँ कि मुझे ये बोलना है, वो बोलना है, लेकिन जब वीडियो मैं स्टार्ट करती हूँ मैं भूल जाती हूँ। तो कहीं कहीं पे आप क्लिप देख के समझ जाया कीजिए कि शायद यहाँ पे कुछ बोलना चाह रही होगी या मुझे इग्नोर कर देना, जो भी मैं चीज़ें भूल जाती हूँ। यहाँ पे मैं बना रही हूँ चटनी, क्योंकि मैं ना यहाँ पे बनाऊँगी डोसा। डोसा मतलब मैंने ना राइस और दाल थे, थोड़े मिक्स दाल मेरे पास पड़े हुए थे तो मैंने उसको सोक कर दिया था और थोड़ा थोड़े से चावल रखे थे मतलब थोड़े पुराने थे, जब मैं घर गई थी ना उससे पहले के थोड़े सब कुछ बाकी थे तो वो सब मैंने रखे हुए थे, मैं नहीं बना रही थी, काफ़ी दिन हो गए थे ना इसलिए। तो मैंने उसे मॉर्निंग में अच्छे से जो है चुन लिया, फिर सोक किया और फिर मैंने उसको जो है बैटर कर दिया और यहाँ पे चटनी बना ली मैंने बहुत बढ़िया सी। और उसी का जो है मैं यहाँ पे जो है बना रही हूँ डोसा। मैंने अपने लिए बीट रूट डाल के थोड़ा बनाया। एक्चुअली मैं पराठे तो बनाती हूँ, पर मैंने डोसा भी ट्राई किया कि कैसे बनेगा, पर बहुत ही अच्छा बना था। ये है हमारा आज का डिनर। वीडियो आपको कैसी लगी लाइक कमेंट सब्सक्राइब। मैं आपको मिलूँगी नेक्स्ट Vlog में। हर हर Mahadev, happy Sawan. Thank you.